दोस्तों, घरेलू उपचार और सुखी जीवन चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं साइनस का एक बहुत ही गजब का और रामबाण उपाय। दोस्तों, केवल साइनस से पीड़ित लोगों को ही वास्तविक संघर्ष का पता चलता है। ये हर दिन का सिर दर्द, नाक बंद, चेहरे के दर्द आदि से संघर्ष करते हैं। इससे बचने के लिए आप खुद की स्वच्छता के साथ साथ कुछ ऐसे कदम उठाने चाहिए जिससे आप इस बीमारी से, इस बीमारी के लक्षणों से पूरी तरह से आराम पा सकते हैं। कुछ ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनकी मदद से आप sinus ki problem से हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, ये जो आप देख रहे हैं यह है तिल का तेल, और तिल का तेल एक अद्भुत तेल है जो न केवल आपके बालों को सुंदर बनाता है बल्कि स्वस्थ विकारों में भी मदद करता है। यह साइनस के उपचार में काफ़ी प्रभावशाली तेल है। दैनिक रूप में राहत महसूस करने के लिए आप अपनी दोनों नाक के सुराख में दो से तीन बूंद तक, दो बूंद इस नाक में और दो बूंद इस नाक में, या तीन तीन बूंद भी आप डाल सकते हैं। और ऐसे पीछे की तरफ लेटकर अपने नाक में ये तेल डालें हर रोज रात को सोते समय, और तेज तेज अंदर को सांस खींचें ताकि ये तिल का तेल जो आपने नाक में डाला है वो अंदर तक जा सके। इससे आपको बंद नाक को खोलने और साइनस को ख़त्म करने में काफ़ी मदद मिलेगी। कुछ दिनों तक, कम से कम 10 से 15 दिन तक आप इसको ऐसे ही इस्तेमाल करते रहें। दोस्तों, ये एक बेहतरीन विकल्प है जो आपको साइनस की जैसी दर्दनाक बीमारी से छुटकारा दिला सकता है। इसके साइड इफेक्ट नहीं है। बस ध्यान ये रहे कि तिल का तेल जो आप लेंगे वो बिल्कुल असली होना चाहिए। कच्ची घानी का तेल, जो कच्ची घानी का तेल बोलते हैं, मतलब डायरेक्ट तिल से निकला हुआ, वो रिफाइंड नहीं होना चाहिए और शुद्ध तिल का तेल होना चाहिए। अदरवाइज आपको नुकसान हो सकता है। यदि आप नकली तेल ले आए और उसे आपने इस्तेमाल कर लिया तो उससे आपको प्रॉब्लम हो सकती है। दोस्तों, इसका दूसरा विकल्प ये है कि शुद्ध सरसों का तेल मिल जाए, वो भी कच्ची घानी का तेल, डायरेक्ट सरसों के दाने से, सरसों के बीज से निकला हुआ तेल आप यदि नाक में दो दो बूंद दोनों तरफ डालेंगे तो उससे भी बहुत ही कम समय में आपको इससे छुटकारा मिल जाएगा। दोस्तों, ये दोनों उपाय बहुत ही कारगर हैं, लेकिन तेल शुद्ध होना चाहिए। इसकी सबसे पहली शर्त यही है। यदि आपने कोई मिक्स किया हुआ या ऐसा तेल ले लिया जिसके अंदर कुछ और भी चीज़ मिली हुई है तो उससे नुकसान हो सकता है। ऐसे तेल से बचें। आपको शुद्धता की सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देनी है और शुद्ध तेल लेकर यदि आपको मिल जाता है तो सोचो कि आपके हाथ बहुत बड़ी दवा लग चुकी है और उसे आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको साइनस की जैसी दर्दनाक बीमारी से बहुत आसानी से छुटकारा पा लेंगे। दोस्तों, आज के लिए सिर्फ इतना ही। हमारा यह नुस्खा और वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें। हम जल्दी फिर लौटेंगे कुछ नए मर्ज और उनके आसान से उपायों के साथ। तब तक आप हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और अपना ख्याल रखें।